हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अन्नू राय एक बार फिर से आप सभी बच्चों का कंपटीशन Community में स्वागत करती हूँ। थोड़ी देर पहले ही आपने CGPSC मुख्य परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र हिंदी भाषा के उत्तर का विश्लेषण और अवलोकन कर लिया। आपने यह पाया होगा कि उस 100 नंबर की हिंदी में 50 नंबर के व्याकरण पक्ष से ही प्रश्न पूछे गए थे। प्रश्न जिसके अंतर्गत अब आपको व्याख्यात्मक रूप से उसके उत्तर को जो है वो लिखने थे। वो सारा व्याकरण जो आपने CGPSC की प्रारंभिक परीक्षा के लिए तैयारी की थी, उसी का ही अब व्याख्यात्मक रूप आपको यहाँ पर लिखना था। मैंने पहले ही कहा था कि यदि मैं हमेशा, मैंने मैंने पहले ही कहा था, हर लेक्चर वीडियो में, हर क्लासेस में मैं हमेशा ये कहती हूँ कि व्याकरण एक ऐसा पक्ष है जो भाषा के अंतर्गत आपको पूर्ण अंक प्रदान करता है। गणित की तरह यहाँ व्याकरण पक्ष से हमेशा आपको पूर्ण अंक प्रदान किए जाते हैं। यदि जिस बच्चे ने CGPSC की प्रारंभिक परीक्षाओं में भाषा से संबंधित तैयारी पूर्ण कर ली होगी तो उसकी आधी तैयारी तो ऐसे ही हो जाती है मुख्य परीक्षा के लिए जब वो व्याकरण के पक्ष को मजबूत रखता है। रही बात CGPSC मुख्य परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र के तीसरे हिस्से के, वह है हमारी छत्तीसगढ़ी भाषा। छत्तीसगढ़ी भाषा महज 50 अंक की होती है, लेकिन इस वर्ष की यदि बात की जाए तो इस पक्ष में हम उत्तर कितने अंक का पूछा गया है, अगर कहें प्रश्न कितने अंक का है कहें तो यहाँ पर 41 नंबर, यानी कि 50 में से 41 नंबर का जो अंक है वह केवल आपको व्याकरण खंड से पूछा है। ठीक है, व्याकरण खंड से 41 नंबर का प्रश्न जो पूछा गया है, आप समझ रहे हैं कि इस 41 नंबर की यदि आपकी संपूर्ण जानकारी है तो पूरे 40 से 41 अंक आपके हाथ में है। 50 अंक पूरे हिंदी से आपके हाथ में है, तो 40 और 50 90 अंक तो सिर्फ आपको 150 में व्याकरण पक्ष देता है। मैं इसी वजह से हर बार अपने बच्चों को कहती हूँ कि भाषा को हमेशा शिरोधार्य करते हुए आगे लेकर चलिए, क्योंकि आपको यही प्रश्न पत्र है जो आपको क्वालिफाई कर देता है, आपके अंक में बढ़ोतरी कर देता है। और आपका पहला प्रश्न पत्र ही यदि बहुत अच्छे ढंग से निकलता है तो सोच कर चलिए कि बाकी प्रश्न पत्र में खुशी का तो आपका जो भंडार है वो भर जाएगा, क्योंकि प्रथम प्रश्न पत्र ही सबसे ज़्यादा स्कोर करके देता है। तो बिना किसी समय को व्यतीत किए हुए चलते हैं कि आखिर छत्तीसगढ़ी भाषा के अंदर किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे। प्रश्न का दायरा नहीं बढ़ा है, जैसे प्रश्न पूछे जाते थे उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रश्न पूछे हैं, परंतु थोड़ा सा उसमें जरा सा परिवर्तन किया है। तो बगैर किसी समय को व्यतीत किए चलते हैं कि छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत पहला प्रश्न क्या पूछता है। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत मैं इसे थोड़ा सा आपको और अच्छे तरीके से समझाती हूँ। तो छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत 50 मार्क्स की इस हिंद छत्तीसगढ़ी भाषा में सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए कहता है, तो इसमें पहला ऑप्शन दिया है निम्नलिखित हिंदी शब्दों के छत्तीसगढ़ी समानार्थी शब्द लिखिए। तो आपके जो बीजहा कार्यक्रम के अंतर्गत जो चीज़ें छत्तीसगढ़ शासन ने संजो कर रखे हुए हैं, यह प्रश्न हमेशा से छत्तीसगढ़ी प्रश्न पत्र के अंदर पूछे जाते हैं, हिंदी से छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़ी से हिंदी समानार्थी शब्द। तो यहाँ पर दिया है हिंदी समानार्थी शब्द, इसका छत्तीसगढ़ी रूप क्या होगा, ठीक है। दूसरी बात आपको हमेशा कह दूं कि यहाँ पर जगह जो है वो लिखा हुआ नहीं दिख रहा है, इसका मतलब हमें उत्तर यहाँ लिखना है, ऐसा कदापि ना करें। मतलब कि जब भी आप इस प्रश्न का उत्तर लिखें तो कोशिश करें कि जो आपको आंसर कॉपी दी गई है या जिसमें आंसर दिया हुआ है उसमें आप इन चीज़ों को मेंशन करें। छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत हम चलते हैं इसके आंसर को जानने के लिए कि आखिर इनका उत्तर क्या होगा। तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन पढ़ दूँ। ऑप्शन वन है शुद्ध, ऑप्शन टू है जिद्दी, ऑप्शन थ्री है पैतृक, ऑप्शन फोर है संतानहीन, ऑप्शन फाइव है जबरन, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ी में इसे क्या कहते हैं? तो छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत यदि वो कहता है शुद्ध, ठीक है, छत्तीसगढ़ी में यदि वो हिंदी में शुद्ध कहता है तो छत्तीसगढ़ी के अंदर उसे आरुग के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। तो यदि वो पवित्र होता है, शुद्ध होता है, तो छत्तीसगढ़ी में उसे आरुग कहा जाता है, ठीक है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन का सेकंड पैटर्न, जिससे कहा है जिद्दी। जिद्दी के लिए छत्तीसगढ़ी में बहुत सारे नाम हैं। जिद्दी के लिए छत्तीसगढ़ी में इतने सारे नाम हैं जहां आपको समझ में आएगा। तो छत्तीसगढ़ी में जिद्द को हम कहते हैं ढीठ, जो हिंदी से ही प्रभावी है, ढीठ कहते हैं। इसके अलावा देखा जाए तो इसे अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है, जैसे कि अकड़ैया बोलते हैं, अकड़ैया, अकड़ दिखाने वाला, ठीक है। इसी प्रकार ऐठुल भी बोलते हैं, ठीक है, जो अकड़बाज होते हैं तो अकड़ैया, ऐठुल बोलते हैं। ऐठहा मतलब कि जो हमेशा ऐठ दिखाते रहता है, ठीक है। इसी प्रकार अति आउल भी कहा जाता है, इसे अतियाउल भी कहा जाता है। इसके अतिरिक्त इसे पेलिहा भी बोला जाता है। मैंने पहले ही बताया कि छत्तीसगढ़ी में इसके लिए अलग-अलग प्रकार के नाम हैं। तो रेंदहा, चेचरहा बोलते हैं, ढीठ बोलते हैं, अतलंग बोलते हैं, ऐठहा, अकड़ैया, ऐठुल, अतियाउल, पेलिहा, बहुत सारे नाम हैं जो इस जिद्दी पर्सन के लिए बोला जाता है। खासकर ये शब्द जो है वो छोटे बच्चों को संबोधित किए जाते हैं।
ऑप्शन नंबर थ्री है पैतृक। पैतृक जिसके नाम ही आपको मालूम होगा, जिसे छत्तीसगढ़ी में पुरखौती कहा जाता है, ठीक है। जो पैतृक संपत्ति होती है तो उसे पुरखौती कहा जाता है, तो छत्तीसगढ़ी में पैतृक होगा हिंदी से पुरखौती। संतानहीन हिंदी में है हमारे लिए संतानहीन, छत्तीसगढ़ी में इसके लिए बहुत से नामों में से प्रसिद्ध नाम है निर्बंसी। जिसका वंश नहीं होता, जिसका वंश नहीं होता उसे निर्बंसी कहते हैं। जिसकी संतान नहीं होती उन पति पत्नी को ठड़गा और ठड़गी के नाम से भी पुकारा जाता है, ठीक है। तो आप दोनों में से चाहे तो कुछ भी आंसर जो है वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। फिफ्थ नंबर है हिंदी में जबरन। छत्तीसगढ़ी में सुना होगा, जो किसी से ज़बरदस्ती ब्याह कर लेता है तो उसे हम क्या कहते हैं, जबरिया बिहाव, यानी कि जबरन का छत्तीसगढ़ी रूप होता है जबरिया, ठीक है। तो मैंने आंसर बतला दिए कि ऑप्शन नंबर एक शुद्ध का होगा आरुग, जिद्दी के लिए होगा पेलिहा, ढीठ, अतलंग, ठीक है। पैतृक के लिए होगा पुरखौती, संतानहीन के लिए निर्बंसी या ठड़गा ठड़गी, या जबरन के लिए जबरिया। इसी का दूसरा पक्ष है जो आपके ख नंबर में है। ख नंबर में क्या पूछा है? ख नंबर में पूछा है कि निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी शब्दों के, निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी शब्दों के हिंदी समानार्थी लिखिए। अब जो छत्तीसगढ़ी के वर्ड्स दिए हैं उसका हिंदी में आपको मीनिंग लिखना है। पहला है आनी बानी, दूसरा है हरहिंछा, तीसरा है टकरहा, चौथा है खरसी और पांचवा है हरहून, ठीक है। तो इसके लिए आंसर क्या होंगे? तो जो आनी बानी कहते हैं तो छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत जो आनी बानी है, ठीक है, आनी बानी के है ना, इसलिए इसके लिए बहुत सारे नाम हैं। आनी बानी बोला तो हिंदी में इसके लिए बहुत सारे नाम हैं छत्तीसगढ़ी की तरह। हिंदी में यदि हम कहते हैं किस्म किस्म का, भिन्न भिन्न का कहते हैं, अलग अलग कहते हैं, या हम कहते हैं विभिन्न प्रकार का, ठीक है, विभिन्न प्रकार का, ठीक है। तो हिंदी में यदि हम छत्तीसगढ़ी में आनी बानी बोलेंगे, आनी बानी रंग रंग कहते हैं, किस्म किस्म के कहते हैं, भिन्न भिन्न रंग के बोलते हैं, है ना। तो उसी का छत्तीसगढ़ी में आनी बानी से होगा विभिन्न प्रकार का, या आप कह सकते हैं भिन्न भिन्न, या कह सकते हैं अलग अलग, या आप कहते हैं किस्म किस्म का, ठीक है। दूसरा ऑप्शन था हमारे लिए हर हिंछा। इस हर हिंछा को छत्तीसगढ़ी में हर हिंछा, इसे छत्तीसगढ़ी में कहते हैं हर हिंछा, और हिंदी में कहा जाता है बेफिक्र, ठीक है, बेफिक्र होकर, है ना। तो हर हिंछा का मतलब होता है बेफिक्र हिंदी में। छत्तीसगढ़ी में है टकरहा।
ठीक है, जो किसी का अभ्यस्त या आदी हो जाता है उसे कहा जाता है टकरहा, यानी कि जो हैबिचुअल है, यानी कि जो किसी चीज़ का आदी हो गया है, यानी कि वह किसी चीज़ का अभ्यस्त हो गया है, ठीक है, उसे हम कहते हैं टकरहा। जो आपका हैबिचुअल होता है, कभी-कभी इसे लहटा हुआ के नाम से भी पुकारा जाता है, ठीक है। अगला है आपका खरसी, छत्तीसगढ़ी में खरसी, यानी जहां आप कंडे को डंप कर कर रखते हैं तो बार बार कंडे को निकालने से जो उसके चूरन बचती है, है ना, तो कंडे का चूरा, कंडे का चूरा, ये कहलाता है हमारे लिए खरसी, ठीक है। अगला आता है हरहुन, ठीक है, अगला है हमारे लिए हरहुन। आपने सुना होगा खेती के समय में कि ये धान ह बहुत हरहुना धान है, मतलब कि ये धान बहुत जल्दी जो है वो फसल तैयार हो जाती है, इसलिए छत्तीसगढ़ी के अंदर हरहुन का मतलब होता है जल्दी, ठीक है। तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए कहता है, तो उत्तर नंबर अ एक का, ठीक है ना, उत्तर नंबर एक का जो है अ, इसमें क्या पूछा है, यहाँ हिंदी से आपको किस में लिखना है, छत्तीसगढ़ी में, ठीक है, हिंदी से लिखना है आपको छत्तीसगढ़ी भाषा में, ठीक। इसके लिए आंसर आपको यहाँ पर लिखना होगा। सबसे पहले मैंने पढ़ा था शुद्ध, ठीक है, तो हिंदी में है शुद्ध, तो छत्तीसगढ़ी में उसे आरुग कहा जाता है, ठीक है ना। जैसे जो पवित्र होता है, शुद्ध होता है, तो आरुग फूल, है ना, इसी प्रकार कहते हैं आरुग दिया मतलब पवित्र दिया, तो शुद्धता के लिए आरुग का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन टू है आपका जिद्दी, है ना, जो बहुत जिद्दी किस्म के होते हैं उसके लिए अलग-अलग प्रकार का नाम है। इसे हिंदी से प्रभावित ढीठ भी कहा जाता है, ठीक है, इसे उतलंग भी कहा जाता है, ठीक है, इसे ऐठहा भी बोलते हैं, ठीक है, इसे अतियाउल भी कहा जाता है। आपको केवल एक लिखना है। यहाँ छत्तीसगढ़ी में अलग भिन्न भिन्न प्रकार के नाम जो है लिए जाते हैं। कभी-कभी पेलिहा भी कहते हैं, चेचरहा भी कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसे टेकिहा भी कहते हैं, एक ही टेक में रहने वाला जिद्दी। तो आप इस बहुत सारे नाम में से कोई एक नाम है जो लिख सकते हैं। कोशिश ये करें कि जब तक छत्तीसगढ़ी के नाम मौजूद हैं हिंदी का नाम वहाँ पर ना लिखें, लेकिन ढीठ अगर हम कहते हैं तो वो यहाँ पर लिखा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका ऑप्शन नंबर थ्री। आपने हमेशा से सुना है पैतृक को क्या कहा जाता है, इसमें बिल्कुल से परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि पैतृक को पुरखौती के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। जो आप छत्तीसगढ़ में देखते होंगे, सुनते होंगे और गए भी होंगे, पुरखौती मुक्तांगन यानी कि पैतृक धरोहर जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर है, तो पुरखौती के नाम से पुकारा जाता है। इसके बाद है ऑप्शन नंबर फोर, ये है आपका वन टू।
3, है ना। तो ऑप्शन नंबर शुद्ध का है आरुग, ऑप्शन नंबर 2 जिद्दी का है ढीठ, ऑप्शन नंबर 3 पैतृक का है पुरखौती। अब आते हैं अगले में, ऑप्शन नंबर 4 क्या पूछता है। ऑप्शन नंबर 4 ने पूछा है एक ऐसा प्रश्न जो है आपका संतानहीन। छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत इस संतानहीन के लिए कुछ विशेष नाम प्रयोग है। जो निर्वंशी होते हैं उसका अपभ्रंशित रूप में निर्बंसी, यानी कि जो निसंतान दंपत्ति है उसको संबोधित किया जाता है। खासकर बहुत ग्रामीण परिवेश में कुछ ऐसे शब्द हैं जिसका प्रयोग किया जाता है, जैसे ठड़गा, ठीक है, इसी प्रकार बोला जाता है ठड़गी, ठीक है, जिसकी कोई संतान नहीं होती उसे ठड़गा और ठड़गी के भी नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। इसके बाद फिफ्थ नंबर का ऑप्शन है जबरन, ठीक है। जबरन आपने सुना होगा कि स-, आदिवासी समाज में एक ऐसा विवाह होता है जो जबरदस्ती से की जाती है, तो छत्तीसगढ़ी में जबरन को जबरिया कहा जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हुआ? क्वेश्चन नंबर 1, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उसके अंतर्गत जो है हिंदी शब्दों के छत्तीसगढ़ी समानार्थी लिखना था, तो शुद्ध का हुआ आरुग, जिद्दी का हुआ ढीर, पैतृक का हुआ पुरखौती, संतानहीन का हुआ निर्बंसी और जबरन का हुआ जबरिया। अब इसी का ऑप्शन नंबर आपका आ, ठीक है, आ के अंदर क्या पूछता है? क्वेश्चन नंबर जो आपका 1 है, क्वेश्चन नंबर 1 है, उसका ऑप्शन नंबर 2 आ। ये यहाँ पर क्या पूछा है? यहाँ पर आपको पूछा है निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी शब्दों के हिंदी समानार्थी लिखना है, ठीक है। तो हम थोड़ा सा आगे जाकर देखते हैं कि क्या पूछा है। तो निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी शब्दों के हिंदी समानार्थी लिखिए। अब क्या हो रहा है कि छत्तीसगढ़ी शब्द लिखा है जिसका हमें हिंदी नाम लिखना है। प्रश्न का ऑप्शन पूछ रहे थे, ऑप्शन नंबर 1 में है आनी बानी, ऑप्शन नंबर 2 में है हर हिंसा, ऑप्शन 3 में है टकरहा, ऑप्शन 4 में है खरसी और ऑप्शन 5 में है हरहून, ठीक है। तो इसके आंसर को जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का जो आ है, यानी कि आपका क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर आ के अंतर्गत इधर आपको दिया हुआ है छत्तीसगढ़ी शब्द, ठीक है, जिसका आपको हिंदी समानार्थी शब्द लिखना है, ठीक है, हिंदी समानार्थी शब्द लिखना है। तो सबसे पहले आपको पूछा गया है यहाँ पर जो है आनी बानी, ठीक है। जो आप आनी बानी कह रहे हैं इसके लिए बहुत सारे नाम हैं, आनी बानी के, रंग रंग के, किस्म किस्म के, औरे औरे, भिन्ने भिन्ने कहते हैं। मतलब समझ में आया कि इसके लिए हिंदी में अलग नाम है। जैसे कि आनी बानी कह रहा है मतलब कि विभिन्न प्रकार का, ये भी कह सकते हैं, या किस्म किस्म का कह रहे हैं, भिन्न भिन्न प्रकार का कह सकते हैं, या तो हम यहाँ पर अलग अलग कह सकते हैं, ठीक है, वर्ण वर्ण का भी कह सकते हैं, ठीक है। अब है दूसरा, आनी बानी के बाद में पूछा है आपको हर हिंसा। छत्तीसगढ़ी में हर हिंसा का अर्थ हिंदी में होता है बेफिक्र होना, ठीक है, बेफिक्र होना मतलब बोलते हैं ना हर हिंसा मर रहे हैं आदमी है, फुर्तलुंग सूता थे बोलते हैं ना, मतलब कि यह बिल्कुल निश्चिंत है, बेफिक्र होकर सो रहा है, ठीक है। इसके बाद आता है टकरहा। मैंने अभी आपको बताया कि छत्तीसगढ़ी में जो व्यक्ति एक ही टेक पर लगा रहता है उसे जिद्दी भी कहते हैं, लेकिन टकरहा का मतलब होता है लहटा हुआ, मतलब कि जो व्यक्ति किसी चीज़ का हैबिचुअल होता है, आदी होता है, किसी भी चीज़ का वो अभ्यस्त होता है, बार-बार उसी चीज़ को करने की कोशिश करता है, हैबिचुअल होता है, तो छत्तीसगढ़ी में टकरहा है तो हिंदी में आदी या अभ्यस्त या लहटा हुआ के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। अगला आता है खरसी। खरसी का हिंदी अर्थ क्या होगा? तो जहाँ किसी उपलों को, कंडों को इकट्ठा किया जाता है, उस कंडों को बार-बार निकालने से जो उसके टुकड़े जो चूरन के रूप में रह जाते हैं, तो कंडे का चूरा जो होता है उसे खरसी कहा जाता है। कंडे का चूरा जो होता है उसे खरसी कहा जाता है। और कभी-कभी लोग ये कहते हैं जाना खरसी ला ले आ, मतलब कि कंडे को ले आओ, या कहते हैं खरसी है गंजागे का, मतलब कंडे रखा गए क्या कहते हैं। तो खरसी का मतलब होता है कंडे का टूटा हुआ टुकड़ा, यानी कि आपका कंडे का चूरा। अगला है आपका हरहून, ठीक है, आपको नाम से ही महसूस हो गया होगा, कुछ आंसर समझ में आ भी गए होंगे कि जब फसल बोई जाती है तो कुछ धान की फसल ऐसी होती है जो बहुत जल्दी परिपक्व हो जाती है, तो कहते हैं ना हरहुन्ना धाने जल्दी हो गए रही से, मतलब कि हरहुन का मतलब होता है जल्दी, ठीक है, हरहुन का मतलब हुआ हमारे लिए जल्दी। तो इस तरह देखा जाए तो 5 नंबर का आपको छत्तीसगढ़ी से हिंदी और 5 नंबर का हिंदी से छत्तीसगढ़ी, आपको 10 नंबर के तो केवल समानार्थी शब्द से प्रश्न जो है वो पूछे गए हैं। और ये कहाँ से तैयारी हुई आपकी? छत्तीसगढ़ी कार्यक्रम बिजहा के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी शब्दकोश की अंदर से, ठीक है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 2 क्या पूछता है, इसी को लेकर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर आपको बहुत स्पष्ट नहीं दिख पा रहा होगा क्योंकि ये भी मुझे भी ये पीडीएफ के फॉर्मेट में मिला था। तो ये है हमारे लिए क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 में पहला प्रश्न क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 2 में पहला प्रश्न यानी कि अ क्या बोल रहा है, निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी पुल्लिंग शब्दों के स्त्रीलिंग शब्द लिखिए, ठीक है। तो आंसर हम यहाँ पर लिखेंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या कहेगा, तो ऑप्शन पढ़ लीजिए, नाउ दिया है और आपको मितान दिया है। कहीं ना कहीं ये आंसर आपको पहले से ही मालूम हो रहा है। तो किसी भी पुरुष जाति का बोध कराने वाला शब्द पुल्लिंग होता है और स्त्री जाति का बोध कराने वाला शब्द स्त्रीलिंग होता है। आपके जो क्वेश्चन नंबर टू है उसके अंतर्गत पहला प्रश्न अ में दिया हुआ है कि निम्न पुल्लिंग शब्दों का, क्वेश्चन नंबर टू का अ दिया है, पुल्लिंग शब्द का आपको स्त्रीलिंग में परिवर्तन करना है, ठीक है। मैंने आपको जब जेंडर से समझाया था तभी मैंने आपको कहा था कि यदि किसी भी व्यक्ति का पद व्यवसाय कार्य है तो उस पद व्यवसाय कार्य को संबोधित करता है तो वहाँ जो प्रत्यय लगाए जाते हैं तो पति के नाम को धारण करने वाले प्रत्यय के अनुसार नाव जो उस व्यक्ति का कार्य व्यापार व्यवसाय है तो उसकी पत्नी को नवईन के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। इसी प्रकार मितान किसी व्यक्ति का पद है जो मित्रता संबंधी रिश्ते में आता है तो उस रिश्ते संबंधी नाम के अनुसार मितान है तो स्त्री सूचक में वो हमारे लिए मितानिन हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर अ में से पहला नाउ है तो उसका स्त्रीलिंग होगा नवईन और मितान है तो हो जाएगा मितानिन, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। पहले प्रश्न का जो अ और आ था जिसमें हिंदी से छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी से हिंदी समानार्थी पूछता था, जो पाँच पाँच नंबर के थे, उसी में तीसरा प्रश्न आपको पूछा है यहाँ पर आपके दो नंबर के लिए। और क्या पूछा है कि ओलियाना और ओलिहाना में अंतर बतलाइए। तो दो नंबर का यह प्रश्न है जिसके अंतर्गत आपको पूछा गया है कि ओलियाना और ओलिहाना क्या होता है। तो कहीं ना कहीं यह प्रश्न आपको पूछा गया है समुच्चारित शब्द से, जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि मात्रात्मक त्रुटि या उच्चारण की गलती से कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ शब्द सिमिलर साउंड करते हैं पर उसमें वर्ड मीनिंग में डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। तो वहीं से आपको प्रश्न एक का ई में पूछा है ओलियाना और ओलिहाना में अंतर बतलाइए। तो ओलियाना और ओलिहाना क्या होता है? तो छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत ओलियाना और आपका ओलिहाना दो ऐसे शब्द हैं जिसका प्रयोग बहुतायत तौर पर ग्रामीण परिवेश में किया जाता है। माँ के आंचल को कही जाती है ओली, ठीक है। तो जब कोई महिला की गोद भराई होती है या कोई भी महिला जब किसी वस्तु को अपने आंचल में रखकर उसे दोनों किनारे पर खोज लेती है तो किसी वस्तु को आंचल में समेटना, ठीक है, किसी भी वस्तु को आंचल में समेटना ये कहलाता है हमारे लिए ओलियाना। और छत्तीसगढ़ी में कहते हैं जैसे कि मुर्रा खा रहे, चना खा रहे, तो अरे थोड़ा ओलिया लेता हूँ, है ना, ये ओली में रख ले बोलते हैं। तो ओलियाना मतलब कि होगा आंचल में समेटना। ओलिहाना, जब जो जानवर सुबह छोड़ दिए गए थे उन सभी जानवरों को जब अंदर किया जाता है तो कुल मिलाकर इसका संबंध केवल जानवरों से नहीं है, किसी भी को अंदर करना तो भीतराना कह सकते हैं, या फिर किसी को भीतर रखना या भीतर करना कह सकते हैं। और अधिकांशतः इसका प्रयोग है वो मवेशियों के लिए किया जाता है। गरुआ मन ला ओलिया दे जा, मतलब कि जानवरों को अंदर कर दो, तो भीतर आना या भीतर करना या अंदर करना है जो हमारे लिए कहलाता है आपके ओलिहाना। तो ओलियाना मतलब कि आंचल में समेटना और ओलिहाना मतलब जानवरों को या किसी भी तत्व को भीतर करना हमारे लिए ओलिहाना होगा, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू आपको क्या पूछता है? क्वेश्चन नंबर टू पूछता है, ये आपका यहाँ पर से थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे कि प्रश्न ने क्या कहा है। क्वेश्चन नंबर टू, प्रश्न जो दूसरा है उसका अ क्या कहता है? निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी पुल्लिंग शब्दों का हमें क्या करना है? स्त्रीलिंग शब्द बनाना है। यानी कि जो आपके पुल्लिंग शब्द है उसका स्त्री सूचक आपको बतलाना है, ठीक है। यहाँ दिया है ऑप्शन नंबर वन नाउ और ऑप्शन नंबर टू दिया है मितान। मैंने जब आपको जेंडर पढ़ाया था तभी मैंने आपको इसकी चर्चा की थी कि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ पद व्यवसाय या कार्य होते हैं जो व्यक्ति के द्वारा किए जाते हैं, उन्हीं पद व्यवसाय कार्य के अनुसार जब उनकी पत्नी उनके नाम को धारण करती हैं तो वह जो है वो स्त्रीलिंग में कुछ अलग हो जाती है। तो क्वेश्चन नंबर टू का, क्वेश्चन नंबर टू का जो ऑप्शन नंबर अ है, ठीक है, इसमें क्या करना है? इसमें दिया गया है पुल्लिंग शब्द जिसको बदलना है हमारे लिए स्त्रीलिंग में, ठीक है। तो पुल्लिंग शब्द ऑप्शन वन में दिया हुआ है आपके लिए नाउ, ऑप्शन में दिया हुआ है नाउ और दूसरा दिया हुआ है मितान, ठीक है। तो जिस प्रकार सोनार होता है तो सोनारिन होता है, लोहार है तो लोहारिन होता है, इसे नाउ से नवैन कहा जाता है, नाउ से नवैन कहा जाता है। और मितान है तो स्त्री सूचक में मितान मित्रता संबंधी एक रिश्ता है जो पुरुष वर्ग के लिए होता है, तो उसकी पत्नी को मितानिन के नाम से पुकारा जाता है। और यह एक ऐसा शब्द है जो छत्तीसगढ़ शासन के अंतर्गत जो कर्मचारी होती हैं उनके पद भी होते हैं, ठीक है, जो आपके ग्रामीण परिवेश में होती हैं, जो आपके स्त्रियों से संबंधित कार्यों का संपादन करती हैं, तो उसे मितानिन कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का अ में पूछा है निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी पुल्लिंग शब्दों की स्त्रीलिंग लिखिए, जो दो नंबर का है तो नाव का है नवैन और मितान का है आपका मितानिन, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर आ को जानने के बाद, क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर आ। दो नंबर का यह प्रश्न क्या पूछा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पत्तो शब्द किस लिंग का है और ऑप्शन नंबर टू है जाथन में कौन सा वचन है। यानी कि यहाँ पर एक ही क्वेश्चन में दो टॉपिक को कवर कर रहा है। तो पत्तो शब्द किस लिंग का है, तो आपको पता है कि छत्तीसगढ़ के अंतर्गत बहू को जो है वो पत्तो बोला जाता है, ठीक है। और बहू स्त्री सूचक शब्द है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर आ में से, ठीक है, जो पहला है आपका पत्तो है ना, यह पत्तो जो है वह स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है, ठीक है। और इसी का दूसरा शब्द है जाथन, ठीक है, इसका वचन बतलाइए, मतलब कि जाथन में कौन सा वचन है कह रहा है। तो मैं जाता हूँ तो मैं जात हूँ, हम लोग जाते हैं तो हमन जात हन या हमन जाथन, यानी कि यह हमारे लिए जाथन शब्द है जो बहुवचन में है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू का आ में पहला हुआ पत्तो शब्द में स्त्रीलिंग है और जाथन शब्द बहुवचन में है। इसी क्वेश्चन नंबर टू का ई क्या कहता है तो उसको जानने कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का ई ने पूछा है आपको निम्नलिखित समासिक शब्दों में समास चिन्हित कीजिए, मतलब कि समास विग्रह नहीं करना है, केवल कौन सा समास है ये आपको बतलाना है। ऑप्शन ए है बेंद्रा नाच, ऑप्शन टू है आपका नरवा घुरुआ। ठीक है, तो इसके आंसर की चर्चा करेंगे। बेंद्रा नाच, जैसे कि नाम से ही मशहूर हो रहा है कि बेंद्रा नाच, छत्तीसगढ़ी बंदर को कहते हैं बेंद्रा, तो बेंद्रा नाच का होगा आपका ई में सबसे पहला होगा बेंद्रा नाच, मतलब कि यहाँ पर होगा आपका सब षष्ठी तत्पुरुष, बंदर का नाच कहकर षष्ठी तत्पुरुष समास होगा। ठीक है, और अगर इसका पूर्ण नाम लिखना चाहते हैं तो इसको आप लिख सकते हैं आपका संबंध तत्पुरुष समास। ठीक है, इसे आप चाहे तो दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं, तो संबंध तत्पुरुष समास। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हुआ आपका बंदर का नाच कहकर षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ, यानी कि आपका संबंध तत्पुरुष। दूसरा दिया है आपका नरवा घुरुआ। ठीक है, नरवा और घुरुआ कहकर यह हमारे लिए द्वंद्व समास का उदाहरण होगा। नाला और आपका जो घुरुआ, मतलब कि आपका जो कूड़ादान होता है जहाँ कचरे को डंप किया जाता है, तो नरवा घुरुआ बारी, ये जो आपका जो चल रहा है नरवा घुरुआ और बारी बोल के, तो नरवा मतलब कि नाला, घुरुआ मतलब जहाँ पे कचरों को इकट्ठा किया जाता है, तो नरवा और घुरुआ कहकर यह हमें द्वंद्व समास की श्रेणी में ले जाता है। ठीक है, तो इस तरह आपके प्रश्न दो में भी तीन थे, अ, आ और ई। ठीक है, अब आते हैं प्रश्न नंबर तीन में। प्रश्न नंबर तीन क्या पूछता है? क्वेश्चन नंबर आपका थ्री, इस थ्री के अंदर अ पूछता है निम्न को सुमेलित कीजिए, मतलब कि मैच द फॉलोइंग पूछता है। ठीक है, मैच द फॉलोइंग में यहाँ दिया है दहीहान, बारी, फूल और गुड़ी। ऑप्शन इधर दिया हुआ है साग भाजी, मातर, गुड़िहार और डोहड़ी। ठीक है, कहीं ना कहीं इसके उत्तर भी आपको बहुत जल्दी समझ में आ गया होगा। चार नंबर के इस प्रश्न में प्रत्येक क्वेश्चन में एक अंक जो है वो निर्धारित किए गए। दहीहान जिसका संबंध होता है मातर पूजा से, ठीक है, बारी जहां पर लगाई जाती है साग भाजी, फूल जो खिला हुआ है तो कली को डोहरू या डोहड़ी के नाम से पुकारा जाता है। गुड़ी जब पंचों की बैठक होती है, इसका संबंध बैठक में जाने वाले व्यक्तियों से होता है, तो गुड़िहार होगा जो बैठक में जाता है। तो कुल मिलाकर प्रश्न तीन का उत्तर में सुमेलित कीजिए कहता है, तो इसका उत्तर कैसे लिखा जाएगा? तो ध्यान रखेंगे, उत्तर लिखने के लिए आपको पूर्ण रूप से कोशिश करनी है कि यहाँ पर आप वहाँ पर आंसर लिखते समय ध्यान रखें। तो यहाँ पर आपको लिखना होगा उत्तर नंबर 3, ठीक है, सुमेलित कीजिए। आप चाहें तो इधर अ और इधर आ कर सकते हैं या क और ख कर सकते हैं। इसका उत्तर लिखने के लिए आपको क्वेश्चन को अगर समय मिलता है तो कोशिश कीजिएगा कि उसको आप लिखें। जैसे कि दईहान है तो इसका संबंध आप लिखेंगे मातर से, ठीक है। इसी प्रकार अगर देता है सेकंड ऑप्शन में बारी, है ना, तो इसमें लिखेंगे साग भाजी, या फिर क्या ऑप्शन दिया हुआ है आपका साग भाजी, ठीक है। ऑप्शन नंबर 3 में क्या दिया है, फूल। अब यहाँ पर फूल दिया है तो यहाँ पर आप डोहरी लिखेंगे, यानी कि डोहड़ी, ठीक है, यानी कि डोहड़ू या कली। अब यहाँ पर दिया हुआ है गुड़ी, ठीक है, तो आंसर में लिखेंगे आप गुड़ी हार, ठीक है। और अगर इस तरह लिखते हैं तो जांचकर्ता को पूर्ण तरह से स्पष्ट दिखाई देगा कि आपके द्वारा मैच जो किया हुआ बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस तरह आप इसको लिखेंगे। अब इसी क्वेश्चन नंबर 3 का ऑप्शन नंबर आ क्या प्रश्न पूछता है, तो क्वेश्चन नंबर 3 का ऑप्शन नंबर आ तो पूछता है आपको आ में निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी वाक्यों को हिंदी में लिखिए, ठीक है, निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी वाक्यों को हिंदी में लिखिए। अब भी आपने पढ़ा होगा डोहड़ी लिखा है, मैंने अभी आपको बताया खिला हुआ पुष्प जो है वो फूल कहलाता है, ठीक है, लेकिन उसे कली को डोहरू या डोहड़ी के नाम से पुकारा जाता है। छत्तीसगढ़ी में लिखा है डोहड़ी ह छतरागे और कहर महर महमागे, मतलब कि छतरा जाना मतलब खिल जाना, बिखर जाना, पुष्पित हो जाना। और महर कहर महर मतलब कि खुशबू से ममहा मतलब वो, वो मह, महक जाना, ठीक है। तो डोहड़ी है छतरागे और कहर महर महमागे, तो हिंदी में क्या होगा, कली बिखर गई है और खुशबू से सराबोर हो गई है कह सकते हैं, या कह सकते हैं कली अब खिल गई है और खुशबू से महकने लगी है, तो भी आपको आंसर मिलेगा। दूसरा आपके जो राजगीत है उसका सेंटेंस दे दिया हुआ है, सो है बिंदिया सही घाट डोंगरी पहाड़। तो ध्यान रखिएगा, सही का मतलब होता है छत्तीसगढ़ी में समान, मतलब कि समतुल, ठीक है। सो है मतलब कि सुभाषित होना, घाट डोंगरी यानी कि जो छोटी जो पहाड़ी होती है उसको डोंगरी कहते हैं, पहाड़ का रूप जो है पहाड़ है। तो सो है बिंदिया सही घाट डोंगरी पहाड़, मतलब कि छत्तीसगढ़ के अंतर्गत अगर हम परिवेश में देखें तो कह सकते हैं कि, कि इसके घाट डोंगर और पहाड़ बिंदिया के समान सुशोभित हैं कह सकते हैं, ठीक है। तरिया के घटौंदा, घटौंदा मतलब जहाँ पर नहाते हैं, तो तालाब के जो घाट होती है, तो घटौंदा का मतलब होता है घाट, तीर का मतलब होता है किनारे, बड़े बड़े मतलब विशाल का है। मछली तौरत है मतलब तालाब के जो घाट के किनारे, तालाब के घाट के किनारे बड़ी बड़ी मछलियां तैर रही हैं, ऐसा कहने से आपको यह जो क्वेश्चन नंबर जो थ्री है उसका ऑप्शन नंबर आ, ईच वन क्वेश्चन में दो मार्क्स, मतलब कि छः नंबर का छत्तीसगढ़ी वाक्य का हिंदी रूपांतरण है। तो आपको छः नंबर आपको यही मिलते हैं कि कली खिल गई है और खुशबू से महक रही है कह सकते हैं। बिंदिया के समान घाट, डोंगर और पहाड़ सुशोभित हो रहे हैं। तालाब के घाट के किनारे बड़ी बड़ी मछलियां तैर रही हैं कहकर छत्तीसगढ़ी से हिंदी में अनुवाद किया जा सकता है। ठीक है, अब है question number four. Question number four ने क्या पूछा है? Question number four, question number four में कोई ऑप्शन नहीं है, अ आ ऐसा ऑप्शन नहीं है। आठ नंबर का ये प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर फोर पूरी तरह से आपको आठ अंक का पूछा गया है और इस आठ अंक के अंतर्गत आपको जो प्रश्न पूछे गए हैं वो बहुत ही विशेष तरीके का प्रश्न है। यहाँ पर देखिए हिंदी वाक्य है जिसका छत्तीसगढ़ी में लिखना है। मतलब आप सोचिए कि हिंदी से छत्तीसगढ़ी समानार्थी, समान छत्तीसगढ़ी से हिंदी और हिंदी से छत्तीसगढ़ी समानार्थी थे। अब वैसे ही प्रश्न आपको यहाँ पर पूछा गया है जहाँ आपको हिंदी के वाक्य का छत्तीसगढ़ी में रूपांतरण लिखना है। पहले छत्तीसगढ़ी से हिंदी में लिखा, अब हिंदी से आपको छत्तीसगढ़ी में लिखना है। कहीं ना कहीं इसके अंतर्गत आपके प्रशासनिक शब्दों का भी प्रयोग जो है वो किया गया है। मैं पहले ही कई बार बतला चुकी हूँ कि सिलेबस में मेंशन नहीं है, परंतु प्रशासनिक शब्दों को हटाया नहीं गया है। इसलिए खास ख्याल रखेंगे कि हर पक्ष को व्याकरण का पढ़ना जरूरी है। और मैं अभी पहले ही बता चुकी हूँ कि इस वर्ष cgpsc मुख्य परीक्षा में इकतालीस मार्क्स का केवल व्याकरण खंड से प्रश्न पूछा गया है, यानी कि चालीस इकतालीस नंबर के प्रश्न आपको केवल व्याकरण से ही पूछे गए हैं। तो यहाँ पर ममतामयी माँ के हाथ से परोसा गया भात अमृत तुल्य होता है कहता है। तो इसमें छत्तीसगढ़ी के शब्दों को समझने की कोशिश करेंगे कि ममतामयी माँ कहता है तो माँ को महतारी या दाई कहते हैं। परोसा गया तो परोसे गए हो गया। भात अमृत तुल्य, अमृत के समान होता है तो होते कह सकते हैं। तो ममतामयी माँ के हाथ ले परोसे गए भात ह अमृत के समान होथे कह सकते हैं। ठीक है, तो ममतामयी महतारी या ममतामयी माँ के हाथ के परोसे गए भात ह अमृत के समान होथे कहने से आपको मार्क्स जो है वो दिए जा सकते हैं। दूसरा दिया है संध्या बेला में लौटती हुई गायों के खुर से उड़ती हुई धूल से आसमान तक रंग जाता है। तो संध्या बेला को छत्तीसगढ़ी में भी गोधूली बेला कहते हैं। ठीक है, या हम उसे कह सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे कि प्रयोग के तौर पर कहा जाता है गोधूली बेला। ठीक है, तो गरुआ ओलियाती अगर हम कहते हैं, ठीक है, तो वो समय संध्या बेला होती है, लेकिन गरुआ ओलियाती नहीं कह सकते हैं। इसको हिंदी में ही हम पारिभाषिक शब्दों को लिखने का प्रयास कर सकते हैं कि संध्या बेला में लौटती हुई गाय।
संझा के बेरा म लहुटत गरुआ के खुर ले उड़ियात धुर्रा हर आसमान तक रंग जाथे, कह सकते हैं। तो संझा बेरा म लहुटत गरुआ मन के खुर ले उड़ियात धुर्रा ले आसमान तक हर रंग जाथे, कह सकते हैं। ठीक है, अगला है कमरे में सामान इधर उधर बिखरा पड़ा है। तो छत्तीसगढ़ी में कमरा को खोली कहते हैं, इधर उधर को एती ओती कहते हैं, ठीक है, अस्त व्यस्त कहते हैं। तो कमरे में सामान, तो खोली में सामान हर एती ओती बिखरे हावे कह सकते हैं, या कमरे में सामान हर जतर खतर रखाए हावे कह सकते हैं। तो शुद्ध रूप से अगर हम बिल्कुल अंतर करना चाहें तो कह सकते हैं इसका आंसर होगा खोली में सामान हर एती ओती रखाए हावे कह सकते हैं, या खोली में सामान एती ओती पड़े हावे कह सकते हैं। ठीक है, नानी बच्चों को सुलाने के लिए कहानी सुना रही है। छत्तीसगढ़ी में नानी को ममा दाई कहा जाता है। तो ममा दाई हर लइका मन ला सुताए बर, सुलाने के लिए मतलब सुताए बर कहानी सुनावत है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिया है नानी बच्चों को सुलाने के लिए कहानी सुना रही है, तो इसका आंसर होगा मह ममा दाई हर लइका मन ला सुताए बर कहानी सुनावत है। कहानी को किस्सा भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर यह भी लिख सकते हैं कि ममा दाई हर लइका मन ला सुताए बर किस्सा सुनावत है। तो आपको जो मैंने आंसर बतलाए हैं इसमें भी आपके दो दो अंक जो है वो निर्धारित हैं। मतलब कि सोचिए आपका छः नंबर का छत्तीसगढ़ी से हिंदी में और आठ नंबर का हिंदी से छत्तीसगढ़ी में, मतलब चौदह नंबर का केवल समानार्थी प्रश्न यहाँ और दस नंबर का समानार्थी वहाँ पर आपको पूछा है, यहाँ वाक्य के तौर पर और वहाँ आपके समानार्थी शब्द के माध्यम से। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर जो है वो होता है हमारा कंप्लीट। ठीक है, कोशिश ये करें कि जब तक आपके पास छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक शब्द हैं तब तक वहाँ पर उन शब्दों का प्रयोग आपके द्वारा किया जाना चाहिए। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ऑप्शन नंबर वन है दही के भोरहा माँ के रचयिता कौन है। ऑप्शन नंबर टू है झांपी नाटक के लेखक कौन है। ऑप्शन थ्री है कनवा समधी के रचनाकार कौन है। ऑप्शन फोर है छत्तीसगढ़ी पर सीमावर्ती किन दो राज्यों की भाषाओं का प्रभाव है। और ऑप्शन नंबर फाइव है सूरज नहीं मरे किस कवि की रचना है। तो मैं आपको उत्तर बतला दूं कि चूंकि अभी मुझे दो प्रश्न का उत्तर उतनी जल्दी प्राप्त नहीं हो पाया जो आपका दही के भोरहा माँ और झांपी नाटक के रचयिता पूछा है, जैसे ही पता चलता है हम आपको उस चीज़ के बारे में अपडेट जरूर कर देंगे। ठीक है, तो बिल्कुल से परेशान नहीं होंगे, क्योंकि प्रश्न पत्र आज ही मिला है तो थोड़ा सा इसका आंसर ढूंढने में हमको भी जद्दोजहद लगानी पड़ती है। ठीक है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि दही के भोरहा में कपसा ला खाना ये आपका एक मुहावरा है जिसका मतलब होता है धोखा खाना, ठीक है। तो हम आपको धोखा नहीं देंगे, इसका आंसर आपको बहुत ही जल्द बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा सब्र कीजिए, ठीक है। तो कनवा समधी के रचनाकार कौन है कहते हैं, तो छत्तीसगढ़ी के सुप्रसिद्ध लेखक हैं हमारे लिए कोदूराम दलित, उनकी रचना मानी जाती है कनवा समधी। तो कोदूराम दलित नामक शख्सियत के द्वारा लिख गई एक रचना है जिसका नाम है कोदूराम दलित की रचना कनवा समधी। दूसरा, छत्तीसगढ़ी पर सीमावर्ती किन दो राज्यों का प्रभाव है कहता है, तो आप सभी को पता है कि छत्तीसगढ़ राज्य जितने राज्य की सीमा दायरे को छूता है वहाँ की बोली और भाषा के शब्दों को अपने साथ समेट कर चलता है। तो छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो पश्चिम की तरफ से इसमें मराठी का प्रभाव है, पश्चिम की तरफ से मराठी, और इस मराठी से भी ज़्यादा पूर्व की तरफ उड़िया का प्रभाव देखने को मिलता है, है ना। और दक्षिण की तरफ यदि हम कहें तो मशहूर आदिवासी बोली गोंड के हल्बी का प्रभाव देखने को मिलता है। उत्तर की तरफ जाते हैं तो बिहार की भोजपुरी का प्रभाव यहाँ पर पूर्ण रूप से दिखाई देता है। तो कुल मिलाकर प्रश्न ने क्या पूछा है, प्रश्न ने पूछा है कि छत्तीसगढ़ी पर सीमावर्ती किन दो राज्यों की भाषाओं का प्रभाव है। तो इन चार में से कोई आप एक लिख, दो लिख सकते हैं, जैसे पश्चिम से मराठी का प्रभाव और पूर्व से उड़िया का प्रभाव छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा प्रभावित तौर पर देखा जाता है। और मराठी के अंतर्गत काल है, खोल है कह सकते हैं, बहु आपके जो बलवाची प्रत्यय च, अच और एचे कह सकते हैं। इसी प्रकार भाचा कहते हैं, भाठा कहते हैं, ढेकुना कहते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार कहते हैं आमचो, ठीक है। और ये आपका जो सारा शब्द है वो मराठी का शब्द माना जाता है, ठीक है। जो आपको संबोधन के तौर पर ग कहते हैं, ये भी आपके मराठी से प्रभावित माना जाता है। दूसरी बात, उड़िया की बात करें तो कका, बुढ़वा, चिखला, कादो कहते हैं, बहुवचन प्रत्यय मन कहते हैं, ढाप कहते हैं, ठीक है। और बिहाव कहते हैं, लड़ुआ कहते हैं। ये सारे शब्द हमारे लिए उड़िया से प्रभावित माना जाता है, ठीक है। और संबोधन के तौर पर जो गो कहा जाता है वो भी उड़िया से प्रभावित माना जाता है। बिहार की भोजपुरी हमर, कोनो, कतेक, ओतेक, ऐसन वैसन, जैसन तैसन कहते हैं, ये सब भोजपुरी का प्रभाव देखने को मिलता है, ठीक है। और दक्षिण बस्तर में गोंड का प्रभाव यदि देखने को मिला तो मशहूर आदिवासी हल्बी, और उसके साथ साथ गोंड के कुछ शब्द जो आपके दक्षिण भारत की जो बात है तो तमिल के भी शब्दों का प्रभाव यहाँ देखने को मिलता है, जैसे कुवे कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार कुट कहता है, इसी प्रकार आपका अगरू कहता है। ये कहीं ना कहीं हमारे लिए दक्षिण भारतीय भाषा का प्रभाव है। कुल मिलाकर देखा जाए तो प्रश्न में पूछा है कि छत्तीसगढ़ी पर सीमावर्ती किन्हीं दो राज्य की भाषाओं का प्रभाव है, तो मुख्य तौर पर दो राज्य की सीमा का प्रभाव में आप स्पेशली पश्चिम और पूर्व को ज़्यादा मेंशन कर सकते हैं, जो यहाँ पर आपको प्रभावित तौर पर देखने को मिलता है, ठीक है।
अब आते हैं इसका क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर फाइव, सूरज नई मरे किस कवि की रचना है? ठीक है, सूरज नई मरे किसकी रचना है कहता है, तो देख लेते हैं कि सूरज नई मरे ये आपके सुप्रसिद्ध गुजरात के निवासी नारायण लाल परमार की रचना है। तो सूरज नई मरे कहते हैं तो ये है आपके नारायण लाल परमार। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बतलाया कि दो के आंसर आपको बहुत जल्द बता दिया जाएगा, लेकिन तीसरा कनवा समधी है ये कोदूराम दलित और छत्तीसगढ़ी भाषा पर सीमावर्ती पश्चिम की ओर मराठी और पूर्व की ओर उड़िया राज्य की भाषाओं का सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। और सूरज नहीं मराई किसकी रचना है? तो नारायण लाल परमार की रचना है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स में। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में फिर से दो ऑप्शन दे दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में फिर से दो ऑप्शन दे दिया है, जिसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर जो आपका अ है, क्या पूछता है? निम्नांकित छत्तीसगढ़ी कहावतों का, निम्नांकित छत्तीसगढ़ी कहावतों का हिंदी में अर्थ लिखना है। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ी कहावत का हिंदी में अर्थ लिखना है, जिसमें पहला प्रश्न है आपका ऑप्शन के तौर पर एक हाथ खीरा के नौ हाथ बीजा। मतलब कि अगर हम कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा अतिशयोक्तिपूर्ण बात करना, तो यहाँ पर होता है एक हाथ खीरा के नौ हाथ बीजा, मतलब कि अतिशयोक्तिपूर्ण बात करना, या कह सकते हैं बढ़ा चढ़ा कर बताना। इसका आंसर होगा किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा कर बताना, या फिर आप सिंपल से जैसे मैंने पहले बताया अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन करना लिखेंगे तो भी आपको अंक जो है वो मिलेगा। दूसरा ऑप्शन है सटर पटर के घानी, आधा तेल आधा पानी। सटर पटर मतलब ये छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक शब्द है। सटर पटर मतलब कि बहुत हड़बड़ी में, यानी कि आ, आ, जो जिस तरह का कार्य किया जाता है, तो घानी मतलब जहाँ से किसी चीज़ को पेरा जाता है, तो सटर पटर के घानी आधा तेल आधा पानी, यानी कि जल्दबाजी में किसी कार्य का करना। ठीक है, तो सटर पटर के घानी आधा तेल आधा पानी कहता है, तो यहाँ पर होगा आपका, मुझे जहाँ तक इसका उत्तर लगता है वो होगा जल्दबाजी में काम का करना, जल्दबाजी में काम करना। ठीक है, तो इस दोनों का आंसर हुआ कि एक हाथ खीरा के नौ हाथ बीजा, मतलब कि बढ़ा चढ़ाकर बताना या अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन करना। सटर पटर के घानी आधा तेल आधा पानी, यानी कि हम कह सकते हैं जल्दबाजी में काम करना। इसी क्वेश्चन नंबर सिक्स का, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो ऑप्शन नंबर आ है, निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी मुहावरों का अर्थ लिखिए कह रहा है। ठीक है, अब यहाँ छत्तीसगढ़ी कहावतें थी, अब यहाँ पर मुहावरे हैं।
दीन नंदाना, नंदाना मतलब कि जो है वो लुप्त हो जाना, ठीक है। तो इसका अर्थ जो होगा वो होगा पुराना हो जाना या समय का बीत जाना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर प्रश्न कह रहा है कि नंदा जाना मतलब कि लुप्त हो जाना, तो दिन का लुप्त हो जाना है, तो दीन नंदाना का अर्थ समय का बीत जाना या पुराना हो जाना होगा, ठीक है। दूसरा है मुहिक मुहा होना, मतलब कि होगा बहस करना या इसका होगा अर्थ विवाद करना। मुहिक मुहा मतलब होते हैं धरिक धरा पटके पटका, तो मुहिक मुहा मतलब कि बातचीत करना, यानी कि बहस करना, विवाद करना या बातचीत करना, इसके अर्थ में लिए जा सकते। खटिया लुकाना, इसका मतलब होगा खटिया लुकाना का अंधेरे में छुपकर काम करना। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स में छत्तीसगढ़ी मुहावरा और लोकोक्ति से आपको प्रश्न पूछा है। तो दिन नंदाना मतलब कि समय का बीत जाना या समय का पुराना हो जाना, मुख मुहा होना वार्तालाप करना कह सकते हैं या विवाद करना या बहस करना कह सकते हैं। खटिया लुकाना मतलब कि अंधेरे में छुपकर काम करना। अब इसी के बाद में आता है दो प्रश्न और जो आपको पूछा है छत्तीसगढ़ी भाषा से। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है, क्वेश्चन नंबर ये सेवन है आपका, जिसने पूछा है छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास में आकाशवाणी की भूमिका क्या है। दो नंबर का यह प्रश्न है जहां आपको सिलेबस में दिया गया था कि विभिन्न क्षेत्र में छत्तीसगढ़ी भाषा के योगदान है ना। तो वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ में आकाशवाणी में छत्तीसगढ़ी भाषा का सबसे महत्वपूर्ण योगदान देखने को मिलता है, जहां छत्तीसगढ़ के अंतर्गत मुख्यमंत्री के द्वारा जो भी जन संचार के लिए बातें लोगों तक पहुंचाई जाती है उसका प्रसारण छत्तीसगढ़ी भाषा में किया जाता है, जो दूरस्थ गांव में रहने वाले निरक्षर व्यक्ति के भी दिल तक वो बात पहुंच सकती है। दूसरी बात कि आकाशवाणी के माध्यम से समस्त प्रकार के जो समाचार हैं उनका छत्तीसगढ़ी में भी जो है वो प्रसारण किया जाता है, जो जनता को, छत्तीसगढ़ की जनता को समस्त प्रकार के संसार भर की खबरों से उनको जो है वो बांध कर रखती है। तो इस तरह छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास में आकाशवाणी की महत्वपूर्ण भूमिका यह प्राप्त होती है कि आकाशवाणी के माध्यम से छत्तीसगढ़ के अंतर्गत समस्त प्रकार के समाचारों का वाचन किया जाता है। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत लोक कला संस्कृति के समस्त प्रकार के तत्वों को फोक झमाझम के माध्यम से छत्तीसगढ़ी गीतों का प्रचार और प्रसार किया जाता है। छत्तीसगढ़ की अंदर की जितनी जनता जो निरक्षर है और ग्रामीण परिवेश में रह रही है उन तक हर एक छोटी खबरों को छत्तीसगढ़ी भाषा के माध्यम से पहुंचाया जाता है, चाहे वह शासकीय जनसंचार हो या किसी भी प्रकार के विज्ञापन हो, किसी प्रकार की बातें हो, छत्तीसगढ़ी जनता तक पहुंचाने में छत्तीसगढ़ी भाषा में आकाशवाणी का महत्वपूर्ण योगदान देखने को मिलता है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत विकास देने के लिए इस आकाशवाणी का सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग किया जाता है। जब भारत के अंदर की जितनी भी प्रयोग शासकीय गतिविधियों वाली होती है उनका भी प्रचार प्रसार छत्तीसगढ़ी भाषा में करके लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया जाता है। तो इसका उत्तर आप अपने तरीके से दे सकते हैं कि छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास में आकाशवाणी की भूमिका क्या है, तो आप अपने तरीके से इसका उत्तर दे सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको समझाया है। इसके वजह से छत्तीसगढ़ के अंतर्गत भाषा का विकास होगा, लोग इस छत्तीसगढ़ी भाषा के रूप में समस्त प्रकार के तत्वों को जानने का प्रयास करेंगे। इसलिए आकाशवाणी के माध्यम से जो भी प्रयोग किए जा रहे हैं उसमें उसके विकास की भूमिका आकाशवाणी की सबसे महत्वपूर्ण हो जाती। तो महज दो नंबर का है, बहुत विस्तृत करने की जरूरत नहीं है, मैंने विस्तृत तरीके से बताने का प्रयास किया है। अगर आप चाहें तो इसे बहुत अच्छे से इसे शॉर्ट फॉर्म में उसको लिख सकते हैं। लास्ट वन क्वेश्चन, एट्थ नंबर का क्वेश्चन, प्रश्न आठवां कि प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षा के माध्यम के रूप में छत्तीसगढ़ी मातृभाषा के महत्व पर अपने विचार लिखिए। छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग के अंतर्गत हमने त्रिभाषा सूत्र के तौर पर इसे प्राथमिक कक्षाओं में लाने का प्रयास जो है वो शुरू कर दिया है। इस वजह से जैसे छत्तीसगढ़ राज्य का पृथक्करण हुआ, उसके बाद जो आपकी प्राथमिक आपकी जो कक्षा है, माध्यमिक कक्षा है, जो आपकी हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी है, हिंदी की पुस्तकों में छत्तीसगढ़ी साहित्यिक रचनाओं से संबंधित रचनाएं जो है वो बच्चों के पाठ्यक्रम में अनिवार्य तौर पर डाला जा रहा है, जिसकी वजह से प्राथमिक कक्षा में ही यदि शिक्षा के माध्यम के रूप में छत्तीसगढ़ी मातृभाषा को रख दिया गया तो छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत सबसे पहली यह एक राजभाषा के तौर पर उत्कृष्ट पहचान प्राप्त करेगा। दूसरी बात, जिस प्रकार प्रांतीय क्षेत्रों में वहाँ की प्रांतीय भाषाओं का अपना एक पाठ्यक्रम होता है जिनको पढ़ना अनिवार्य होता है, तो छत्तीसगढ़ी भाषा के उस योगदान में जहाँ वो राजभाषा बनने के पथ पर अग्रसर हो रही है, तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ी भाषा का उस प्राथमिक कक्षा में यदि बच्चों को शिक्षित किया जाएगा तो इसके प्रभाव से छत्तीसगढ़ी भाषा को समझना बहुत ही सरल और बहुत ही आसान हो जाएगा। और इस तरह आप यहाँ पर अपने विचार प्रस्तुत कर सकते हैं कि छत्तीसगढ़ी मातृभाषा के महत्व के तौर पर प्राथमिक कक्षा में रखने से बच्चों को छत्तीसगढ़ की साहित्यिक गतिविधियों की जानकारी प्राप्त होगी, यहाँ के लेखकों और कवियों का परिचय प्राप्त होगा, यहाँ के साहित्यिक विधाओं की गतिविधियाँ उन्हें प्राप्त होगी। इसलिए प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षा के माध्यम से त्रिभाषीय सूत्र के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी भाषा को भी पाठ्यक्रम में स्थान दिए जाने पर उसका महत्व जो है वो और बढ़ जाएगा। और इस तरह आप देख रहे होंगे जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उसमें से केवल आपका क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो साहित्य खंड से पूछा गया है और क्वेश्चन नंबर सेवन और एट जो है वो आपके साहित्य खंड से पूछा गया है। यानी कि पाँच नंबर का आपको रचनाकारों से संबंधित, दो नंबर के आकाशवाणी की भूमिका और दो नंबर की इसकी भाषा के औचित्य। बाकी इकतालीस मार्क्स का क्वेश्चन केवल आपको व्याकरण पक्ष से पूछा गया है। इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि भाषा सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाला प्रश्न पत्र होता है, जिसकी तैयारी cgpsc प्रारंभिक परीक्षा में आपको बहुत महत्वपूर्ण तरीके से करनी चाहिए, जिसका आपको यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से लाभ प्राप्त होता है। वर्तमान समय में भी आपने देखा होगा कि CGPSC प्री में आपके उनचालीस प्रश्न तो आपके केवल छत्तीसगढ़ी भाषा के थे। तो समझने वाली बात है कि यहाँ पर जो पूर्ण रूप से छत्तीसगढ़ी भाषा से मुख्य प्रश्न पत्र में पूछा गया है तो इकतालीस नंबर का इकतालीस मार्क्स का व्याकरण और नाइन मार्क्स का साहित्य खंड से पूछा गया है। यानी कि आज के इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से cgpsc मुख्य परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रथम प्रश्न पत्र के तीसरे भाग छत्तीसगढ़ी की चर्चा उत्तरों के विश्लेषण के साथ में हमने पूर्ण रूप से कर लिया। मेरी एक कोशिश है जहां मैं हर एक तरीके से आपको चीज़ों को समझा कर चलूं और मैंने वह पक्ष यहां पर पूरा कर लिया। और इस तरह हमारी संस्था के द्वारा आपको छत्तीसगढ़ी भाषा और हिंदी भाषा के वीडियो आपको उपलब्ध करा दिए हैं। उम्मीद करती हूँ कि मैं उसमें खरी उतरती होंगी, जिसमें आप अपने उत्तर का विश्लेषण मेरे द्वारा समझाए गए वीडियो के माध्यम से अपने जांच परख करके अपने अंक का अवलोकन कर सकते हैं। और उम्मीद करती हूँ मेरे सभी बच्चों को इससे फ़ायदा पहुँचे और एक कोशिश के तौर पर हमेशा से इस रूप में आप आगे बढ़ते रहें। यही ब्लेसिंग्स देती हूँ, यही शुभकामनाएं देती हूँ कि आपका आने वाला प्रश्न पत्र और ये बहुत ही अच्छा हो, उत्तर लेखन बहुत विशिष्ट शैली का हो और आप अच्छे एक अधिकारी के पद पर कार्यरत करते हुए दिखाई दें। यानी कि मेरी आप सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद आगामी प्रश्न पत्र की परीक्षा के लिए। तब तक मेरे सभी बच्चों को thank you so much, God bless you and love you to all my बच्चा।